हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? शुरू करेंगे, डिस्कस करेंगे हम एक बहुत ही खूबसूरत से प्यारे से क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिएगा। कह रहे हैं क्या करिए, find the roots of the quadratic equation, find the roots of the quadratic equation by the prime factorization method, by the prime factorization और फैक्टराइजेशन मेथड। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा फैक्टराइजेशन करो और फैक्टराइजेशन करके इस इक्वेशन का क्या करो, वैल्यू फाइंड करो। ये एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स हैं, ध्यान से देखना। देखो बच्चों, एक बात बोलूं, क्वेश्चन टफ नहीं है, फिर से बोलता हूं, क्वेश्चन कोई भी टफ नहीं होता, पर हमको कॉन्सेप्ट नहीं आता है तो क्या होता है, टफ हो जाता है। वैसे मैं राघवेंद्र पांडे और स्वागत है आपका कहां, जय करियर फाउंडेशन में। आप लगातार हमको फॉलो कर रहे हैं, लगातार अपनी लर्निंग बढ़ा रहे हैं। हमें फॉलो करने के लिए, अपनी लर्निंग बढ़ाने के लिए दिल की गहराइयों से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। शुरू करते हैं। एक इक्वेशन है three root two x square, क्या three root two x square minus five x minus root two. Root के क्वेश्चंस कुछ बच्चे कहते हैं थोड़ा दिक्कत होता है सॉल्व करने में। चलो देखते हैं, दो क्वेश्चन हैं, एक हम सॉल्व करेंगे और एक आप। दूसरा है three x square plus five root five, three x square plus five root five, five root five x minus ten, x minus ten equal to zero. मैं पहले क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं, इसमें दो बार रूट लगा है और दूसरे को हिंट दूंगा, लेकिन पहले पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कभी भी जब आप इसके सॉल्यूशन की बात करें तो एक चीज तो दिमाग में रखो आप कि क्वेश्चन एकदम इजी है। पहली बात तो दिमाग में क्या रखो, क्वेश्चन एकदम इजी है। जैसे मैं लिखता हूं पहले और उसको देखो, फिर कितना आसान होगा। रूट टू देखकर, रूट फाइव देख करके, रूट टू देख करके, कुछ भी देख करके डरना नहीं है। क्या करना है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करनी है। आप इसको तुरंत कंपेयर कर दो किससे, a x square plus b x plus c equal to zero. और जब आप इस, इस ये इक्वेशन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, स्टैंडर्ड इक्वेशन है, इसको सॉल्व करते हो तो ए इंटू सी करते हो। क्या करते हो आप, ए इंटू सी, और इसके फैक्टर को ऐसा ऐड करते हो क्या आ जाए, बी। यही तो करते हैं आप। ए क्या है यहां, ए है थ्री रूट टू, ध्यान से देखना, three root two into c क्या है, रूट टू नहीं है, माइनस रूट टू है। सिंबल को ध्यान से देखना, यहां सारे के सारे पॉजिटिव हैं, इसलिए ए इंटू सी, सी का पॉजिटिव लिखा जाता है, लिखा जाता है नहीं ना, निगेटिव लिखा जाता है, तो निगेटिव था लिख लिया। इसको ऐसा फैक्टराइज करो क्या आ जाए, बी। अब बी के प्लेस पर क्या है, बी के प्लेस पर यहां है फाइव, क्या है फाइव, लेकिन ये क्या लिखा है थ्री, और रूट टू रूट टू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, तो थ्री टू जा सिक्स। ये क्या लिखा है एक्चुअल में, ये माइनस सिक्स लिखा हुआ है, और माइनस सिक्स का ऐसा फैक्टर माइनस फाइव आ जाए, हाँ हो जाएगा, थ्री टू जा, थ्री टू जा सिक्स, और माइनस फाइव चाहिए, और माइनस सिक्स चाहिए। ध्यान से देखने वाली बात है, ये क्या है, ये भी निगेटिव वैल्यू है और ये भी निगेटिव है, मतलब माइनस में भी चाहिए, इसको ऐड करने पर माइनस चाहिए और इसको ऐड मल्टीप्लाई करने पर प्लस चाहिए। ये क्या, ये क्वेश्चन एक बार चेक कर लूं, सही है? Three root two minus five x minus root two, सही तो है, three root two minus five x minus root two. चलो ठीक है, देखते हैं। तो ए इंटू सी होता है, तो ए की वैल्यू थ्री रूट टू और सी की वैल्यू माइनस रूट टू, तो थ्री टू जा सिक्स, अरे थ्री और root two root two two हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स माइनस सिक्स है, और क्या चाहिए, माइनस फाइव चाहिए, तो यानी कि ये नहीं आएगा, ये आएगा सिक्स वन जा, सिक्स वन जा सिक्स। अब माइनस चाहिए, इसका मतलब इसमें से तो सिक्स वन जा सिक्स हो जाएगा और सिक्स में से वन जाएगा तो माइनस फाइव आ जाएगा, सही है ना। इसका मतलब मिडिल टर्म को ऐसा कुछ स्प्लिट कर दो, ये ऊपर वाला होता है, ये पीछे वाला होता है, और ये क्या होता है, मिडिल टर्म होता है। तो मिडिल टर्म को सिक्स वन जा से क्या करो, स्प्लिट करो। चलो देखते हैं, यानी कि आप अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को इरेज कर सकते हैं ना। चलो देखो, अब इसको क्या कर सकते हैं आप, हाँ इसको ब्रेक कर सकते हैं। कैसे, थ्री रूट टू को आप कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ इसको तोड़ेंगे, तो माइनस सिक्स एक्स और माइनस एक्स, सिक्स में सॉरी प्लस एक्स, सिक्स में से एक्स जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा ना, और plus sorry minus root two equal to zero. Clarity आ रही है? थोड़ा सा देखो, इसमें से कुछ कॉमन ले लो, इसमें से कुछ कॉमन ले लो, कॉमन सेम बन जाएगा, बन जाएगा। यहाँ क्या है, थ्री कॉमन ले लो और एक्स, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो यहाँ क्या बचेगा, थ्री निकाल लिया आपने रूट टू बचेगा, और एक्स निकाल लिया आपने एक्स बचेगा, और यहाँ जब आपने थ्री निकाल लिया तो क्या बचेगा, टू। सही है। अच्छा, तब भी देखो यहाँ नहीं कॉमन बनेगा, इसका मतलब थ्री रूट टू भी कॉमन ले लो, थ्री रूट टू और एक्स। अब रूट टू इसको समझो आप पहले, ये जो सिक्स लिखा है इसको आप लिख सकते हैं थ्री इंटू टू, तो थ्री को थ्री रहने दो और टू को आप root two into root two लिख सकते हो। तो जब आप थ्री रूट टू निकालोगे इस सिक्स में से तो क्या बचेगा, रूट टू बचेगा, इसीलिए यहाँ क्या बचेगा, रूट टू। क्लियर है? यहाँ कुछ कॉमन ले लो, क्या बनेगा, वन कॉमन ले लो, तो एक्स माइनस सॉरी जब थ्री रूट टू निकालोगे तो एक्स बचेगा ना, तो एक्स माइनस रूट टू बचेगा, यहाँ क्या बचेगा, एक्स माइनस रूट टू, और यहाँ वन निकालोगे आप तो एक्स माइनस रूट टू यहाँ भी बचेगा इक्वल टू जीरो। अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो तो x minus root two, x minus root two दोनों जगह पे कॉमन ले लो, एक्स माइनस रूट टू, और यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बना है थ्री रूट टू एक्स और plus one equal to zero. इन्होंने क्या कहा है, फाइंड the roots, of the, uh, find the root of the quadratic equation by the factorization method. तो फैक्टराइजेशन मेथड से आप क्या करो, इसको अब निकल गया है सब कुछ, बस सिंपल वे इसको आप लिख सकते हो x minus root two equal to क्या हो जाएगा, जीरो। और जब आप लिखोगे तो x equal to क्या आएगा, रूट टू आएगा। क्या आएगा, तो यानी कि एक वैल्यू आपको क्या मिल गया, x equal to root two, यानी अल्फा इक्वल टू क्या आ गया, यानी पहला मूल क्या आ गया, रूट टू। आओ इसको देखते हैं, three root two x plus one equal to zero, यानी कि three root two x equal to minus one हो जाएगा। आप इसको इधर भेजेंगे माइनस वन हो जाएगा और x equal to क्या मिल जाएगा, minus one upon three root two, three root two, यानी दूसरा रूट ये आएगा। यानी कि अगर मैं कहूँ, अगर बीटा आप दूसरा रूट कहते तो one upon three root two आएगा। क्लियरिटी आ रही है? इस तरीके से आप दोनों रूट्स इसके फाइंड किए। और एक बात बोलूं, अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड हो रहा है कि ऐसा तो नहीं कुछ गलत हो गया है, तो इस रूट टू की वैल्यू यहां रखो, ये सेटिस्फाइड करेगा, जीरो हो जाएगा। चेक करके दिखा दूं, चेक करके दिखा दूं, थोड़ा सा ट्रस्ट बिल्ड होगा आपका। यहां देखो थ्री रूट टू और इंटू रूट टू का स्क्वायर है, यानी रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, माइनस फाइव रूट टू की एक्स की वैल्यू रूट टू और minus root two equal to zero. यहां देखो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स रूट टू और फाइव रूट टू और one root two, five one six root two, six root two equal to zero. फिर देखो कैंसिल हो गया, जीरो आया कि नहीं आया। मैंने क्या कहा था कि जब भी कोई इक्वेशन आएगा और जब उसके आप रूट्स फाइंड आउट करोगे, उसकी वैल्यू इक्वेशन में पुट करोगे तो क्या हो जाएगा, जल्दी बोलो क्या हो जाएगा, वो उसको सेटिस्फाइड करेगा, यानी वो वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। जल्दी बोलो क्या आएगा, वो वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। क्लियरिटी आ रही है? अब मैं दूसरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं करूंगा, पर मैं हिंट दूंगा आपको कि ये सॉल्व कैसे होगा, ठीक है ना। आओ देखते हैं दूसरा क्वेश्चन करोगे कैसे, थोड़ा सा हिंट देता हूं। जैसे दूसरा क्वेश्चन है हमारा three x square plus five root five x minus ten equal to zero. आप अभी मैंने कहा था कि इसको कंपेयर कर डालो किससे, a x square plus b x plus c equal to zero. और जब आप स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करते हो तो कहते हो आप कि ए इंटू सी को ऐसा मल्टीप्लाई करो कि ऐड करने पर या सब्ट्रैक्ट करने पर क्या आ जाए, बी। यही तो पॉलिसी है अपनी। तो ए क्या है, ए है थ्री, चलो थ्री, सी क्या है टेन, माइनस टेन है, तो थ्री टेन जा माइनस थर्टी हो जाएगा, ठीक है। अब माइनस थर्टी को ऐसा फैक्टराइज करो कि बी आ जाए, और बी की वैल्यू क्या है चेक करो तो फाइव रूट फाइव चेक करो, फाइव रूट फाइव ही लाना है आपको चाहे जैसे। क्या बोला मैंने कि फाइव रूट फाइव लाना है आपको चाहे जैसे, ऐसा फैक्टराइज करो। आओ चेक करते हैं, थर्टी है, अब थर्टी को ऐसा फैक्टराइज करो कि फाइव रूट फाइव आ जाए, है ना। अच्छा सोच के देखो, फाइव रूट फाइव ऐड करने पर आना चाहिए, है ना। तो क्या हो सकता है, सिक्स फाइव जा थर्टी, ध्यान से देखना, सिक्स फाइव जा थर्टी हो गया। अब ये फाइव, ये फाइव रूट फाइव चाहिए और यहाँ निगेटिव है और जबकि यहाँ पॉजिटिव चाहिए, ये दोनों मल्टीप्लाई करने पर निगेटिव होना चाहिए पर यहाँ पॉजिटिव आना चाहिए, यानी कि इस फाइव को रूट फाइव कर दो और वही रूट फाइव यहाँ ले आओ। तो सिक्स रूट फाइव में से माइनस रूट फाइव कर दो, तो सिक्स में से फाइव माइनस करोगे तो फाइव रूट फाइव आ जाएगा, और सिक्स फाइव जा root five root five five हो जाएगा, तो सिक्स फाइव थर्टी प्लस माइनस माइनस थर्टी, क्लियरिटी आई। यानी कि आप इसको जो ब्रेक करोगे वो सिक्स रूट फाइव और फाइव रूट फाइव में करोगे, यानी कि थ्री एक्स स्क्वायर प्लस इसको क्या लिखोगे आप, इसको लिखोगे सिक्स रूट फाइव और इंटू एक्स भी है और माइनस रूट फाइव एक्स, क्या लिखोगे, root five x minus ten equal to zero. अब इसमें से कुछ कॉमन लो, इसमें से कुछ कॉमन लो, क्या कॉमन लोगे मैं नहीं जानता, कैसे कॉमन लोगे, कैसे सॉल्व करोगे मैं नहीं जानता। इसको क्या करोगे, लेकिन कमेंट करोगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे और कमेंट करके इसका आंसर आप हमको बताएंगे। क्या करेंगे, कमेंट करके इसका आंसर बताएंगे। तो अगर आपने अभी तक अपने इस खूबसूरत से प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन हिट कर लें लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। दूसरी बात, अपने फ्रेंड के साथ शेयर नहीं किया है, कर देना चाहिए, अभी करना चाहिए, इसी वक्त करना चाहिए। अगर आपको मजा आ रहा है तो सामने वाले को भी मजा आएगा। वैसे जय करियर फाउंडेशन की तरफ से आपको दिल की गहराइयों से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद अपनी लर्निंग बढ़ाने के लिए।